एक poha बनता है जो कि हम लोग आलू, प्याज वगैरह सब कुछ फ्राई करके बनाते हैं। और एक ये वाला इजीएस्ट poha है मतलब ये आप फटाफट बना सकते हो जब आपका मन करे। बहुत सारी सब्ज़ी की भी ज़रूरत नहीं है, और आप दोगे तो अलग बात है, लेकिन आप इसमें सब्ज़ी की ज़रूरत है ही नहीं। क्योंकि उस पोहे को मैंने शेयर किया है जो सभी बनाते हैं, आलू, प्याज, टमाटर मटर, उसके बाद कोई भी जैसे गाजर हो गया, बीन्स हो गया, कुछ भी। गाइस मैंने क्या किया है, सेम टू सेम वही काम करना है पहले। ये चूड़ा को मैंने मतलब चूड़ा हम लोग कहते हैं इसे, इस पोहे को मैंने पानी से ऐसे धो लिया है, छान लिया है। देखो बिल्कुल, ये देखो भुरभुरी सी हो गई है, एकदम सूख गई है। जब पूरी इसकी पानी चली जाएगी उसके बाद आगे की प्रोसेस करेंगे। तो ये बात क्या करना है, इसे साइड में रखते हैं। ये मेरा तेल गर्म हो गया, सरसों का तेल डाला है मैंने, और इसमें मैं डालूँगी सरसों, राई नहीं है मेरे पास, सरसों डालूँगी मैं। ये मैं सरसों डाल दिया है, इसमें आप जीरा भी डाल सकते हो। और अगर आपको किसी भी सब्ज़ी में अगर डाइजेस्ट नहीं होती, एसिडिटी होती है, तो आप हींग ज़रूर डालिएगा। मैं हींग इसमें डाल चुकी हूँ। अब मैं क्या करूँगी, थोड़ा दूर हट जाना है मुझे। ये मैंने हरी मिर्च डाल दी है, ठीक है, हरी मिर्च डाल दी है और करी पत्ता डाल दिया है। अब मैं इसमें कलर के डालूँगी हल्दी। हल्दी को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मिक्स कर लिया, हो गई मिक्स, ज़्यादा जल जाएगी इसलिए कुछ नहीं करना है। अब मैं इसमें इस पोहे में डाल दूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। धीरे धीरे कलर आ जाएगा बाद में।
अब इसमें कलर आ गया है, देख रहे हो कितना अच्छा लग रहा है। आप वन बाय वन इसमें इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। तो सबसे पहले मैं काला नमक डाल रही हूँ और आप ज़्यादा कम जितना अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। उसके बाद कच्चा प्याज डाल रही हूँ, चॉप कटी हुई प्याज डाल रही हूँ, थोड़ा टमाटर डालूँगी ऊपर से और ये सारा कच्चा मैं डाल रही हूँ। इसके बाद मैं धनिया डालूँगी, हरी मिर्च डालूँगी। गाइस एक बार इसे बनाकर देखना, आपको बहुत ज़्यादा टेस्टी महसूस होगा, फटाफट बन जाने वाली है। तो ये आप ब्रेकफास्ट में अच्छे से बना सकते हो, फटाफट बन जाएगी, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। हरी मिर्च डाल दिया है मैंने, अब मैं प्लेट में सर्व कर दिया है। तो हल्दीराम का मैं यहाँ पे नमकीन डाल रही हूँ। नमकीन डालने से टेस्ट और भी ज़्यादा हो जा अच्छा हो जाता है। एक बार try ज़रूर कीजिएगा रेसिपी को, और वीडियो कैसा लगा आप लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye.